दोफ्तों ये यूट्यूब पर एफी पहली वीडियो होगी जो शुरू फे लेके आकिर तक आपको ड्रिप इरिगेशन को फिट कैसे करें इसकी पूरी जानकरी देगी इस वीडियो को देखने के बाद आपको ड्रिप से जुड़ी हुई कोई दूसरी वीडियो देखने की जुरूरत नहीं पड़ेगी चलिए आगी दोफ्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में आपको ड्रिप इलिकेशन सिस्टम को फिट कैफे करते हैं इस वीडियो में आपको पूरी जानकरी मिलेगी शुरू से लेकर आखिर तक मैं आपको सारा बताऊंगा तो दोस्तों आप देख रहे हैं तो मेरे हाथ में एक रिंग है इसके उपर हमने ड्रिप पाइप हो गई आखिर तक इस वीडियो को जूर देखना फिर आपको पूरी नॉलज़ हो जाए कि रिप्रिकेशन सिस्टम को फिट कैसे करती है एक मेरी गरंटी है कि आप लोग यह वीडियो लेखते हमें बहुर बिल्कुल नहीं होंगे और दोस्तों यह वीडियो स्क्रा यह हैं दोस्तों हमारी पीबीफी पाइप्स यह पीबीफी पाइप्स इस प्रजेक्ट में हम लोग दो तरे की यूज़ कर रहे हैं एक 90 mm की और एक 63 mm की यह हमारा टोटल आठ एकट का प्रजेक्ट है और इसमें हमने 1200 प्लांट्स को कवर करना है जो हम लोग मेंल लाइन य 90 mm की फब लाइन है उसमें फे हम लोग ड्रिप के कनेक्शन निकल लेंगे और जो हमारी 90 mm की मेंल लाइन है मेंल लाइन फे हम लोग सम मेंल लाइन को कनेक्शन देंगे मेंल लाइन यूज़ होती है दोस्तों ड्रिप सिस्टम के पार्ट बनाने के लिए जैसे मारा आठ एक तरह पे आपने PVC पाइप को जॉइंट करना है यह वीडियो दोस्तों complete detail होगी इस वीडियो को आप आखिर तक जुरूर देखना इसमें आपको पूरी knowledge मिल जाएगी कि drip system को fit cafe किया जाता है यह दोस्तों हमारी main line है जो अभी हम लोग joint कर रहे हैं और जो पॉद्दों के बीच में हमारी line जा रही है वो हमारी subline होगी यह अंदर दोस्तों हमारी पॉद्दों के बीच में फब लाइन जा रही है फब लाइन को भी joint कर लेना है अब हम लोग main line को खाली में डाल देंगे और यहां पर दोस्तों हम लोग एक पार्ट बनाएंगे यहां पर हम लोग एक control व ये अलबो डालेंगे इसको बेंड देने के लिए क्योंकि यहां फे हमारी खाली टर्न कर रही है जो भी दोफतों अपने कंट्रोल वाल्व लगाना है वो ध्यान रखना है कि पॉद्दों के बीच में लगाएं बाहर की फाइड में ना हो ताँ जो कोई ट्रेक्टर बगरा चले तो वो तूटे ना अब हम लोग यहां फे तीन फूट अंदर कंट्रोल वाल्व लगा रहे हैं इसलिए ताँ जो ट्रेक्टर की वहाई के दोरान यह तूटे ना इस तरह फे दोफ्तों आपने जो कंट्रोल वाल्व की हाइट रखनी है वो जमीन फे तकरीवन एक फीट उचा रखें यह हमारा कंट्रोल वाल्व दोफ्तों यहां पे जॉइंट हो गया है यहां फे हम इस पाइड को बंद कर फकते हैं और चला फकते हैं इस पाइड को जॉइंट करने के बार खाली के अंदर डाल देना है अब दोफ्तों हमने ड्रिल करनी है यहां पे पॉद्दे आ रहे हैं वहीं पे हम लोग ड्रिल करेंगी हम लोग दो ड्रिल करने हैं क्योंकि हमारे पॉद्दे दोनों तरफ हैं और बीच में हम लोग पीबीफी पाइप डाल नहीं है यह रवड होती है दोस्तों रवड के उपर यह टेक ओफ लगेगा इसको कम्प्लीट पीफ को जीटियो कहते हैं जी फॉर ग्रॉमिट टी ओ का मतलग हो गया टेक ओफ ड्रिल 16 mm की करनी है द्रिल अच्छी क्वालिटी की लिए रवड डालने के बाद इसमें टेक ओफ डाल दे अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इसके रिंग कैसे तेजार करने है यह हमारी 12 mm की पॉलिट्यूम हो गई दोस्तों हम लोग पॉद्दे को 10 फीट का रिंग देंगे तो हमने पहले यहां पे मार कर लेना है 10 फीट मीफ 3 मीटर तो यहां पे अब लोग हम लोग 3 मीटर के ओपर मार कर लेंगे यह हमारा 3 मीटर यहां पे हमने मार कर लिया और ऐसे हमने वो दूफरी तरब भी मार कर लिया अगर एक एक टुकड़ा आप ऐसे काटेंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा आप तीन चार रोल को एक फाथ काट ले और उनको एक फाथ आप काटें इसफे आपका बहुत टाइम बचेगा और बहुत तेजी फे काम होगा यह आप देख credential है हमने थीन थीन तीन मीटर के टुकड़े काट ली एफ फे दोफ़टो अपने जितने यि त्यार करने है उपकी काउंटिंग करके उपी फाफ़या आपने यह रिंग काट लेने है अब हमारे ये टोटल दिंग कट चुके हैं तो ये है दोफ़तो टी फोला बारा की और ये है एंड कैप जो हमने तीन-तीन मिटर के टुकडे काटे थे उनकी एक तरफ ये टी लगेगी और दूफ़ी तरफ ये एंड कैप लगेगा ताँ जो आखिर फे पानी ना निकले अब दूफ़तो हमारे टी और एंड कैप लग चुके हैं तो अब हम लोग इन में डिपर लगाएंगे ये हैं दूफ़तो डिपर ये 4 लिटर में भी आते हैं 8 लिटर में भी और 14 लिटर में भी हम लोग यहां पर 8 लिटर वाले यूफ करेंगे जो आपने ड्रिपर लगाना है ये पहले आपने इसमें होल कर लेना है पाइप में हम लोग चार ड्रिपर लगाएंगे इस रिंग के उपर तो चारो ड्रिपर को बराबर दूरी पे नाप के लगाना है चारो ड्रिपर के आपफ की दूरी एक बराबर होनी चाहिए यह हम लोग ने चारो होल कर लेने हैं पहले होल बारीक करें और दूफरी तरब होल ना हो इसका ध्यान रखें पाइप में यह हमारा ड्रिपर है यह पुश बटन होता है इसमें तो ये push button एफे आपने dripper punch कर दें आपने dripper लगा देना है एफे little के अंदर जो दोफतों आप डिपर लगाएंगे वो 4 डिपर उपर की तरफ होने चाहिए इस बात का आपने द्यार रखना है जैसे ये हमने ring बनाया और इसके तीन dripper उपर है और एक dripper नीचे है तो ये फ़ही रिंग नहीं है आपका ring बिल्कुल एफे होना चाहिए चारों dripper उपर की तरफ हो अब दुफतों मारे पूरे ring तियार हो चुके हैं इन rings को हम हर एक plant में देंगे जब आप ring देंगे तो ध्यार रखना T का मू एक तरफ ही होना चाहिए जाँ वो आप right side में रखें जाँ left side में रखें पर सभी का एक तरफ हो अगर right में है तो सभी का ही right की तरफ होना चाहिए यह दोस्तों हम लोग अभी ring डाल रहे हर एक पौद्दे में एक बार दोस्तों ring तियार करने के बाद आप सभी पौद्दों में सब से पहले सारे rings लेयाउट कर लें उसके बाद आप आगे का काम शुरू करें जैफे यह हम लोग अभी पौद्दों में ring दे रहे है यह ring हमारा 3 मिटर का है और हमने 4 चार डिपर्फ दिये है एक डिपर्फ डिफ चारज 8 लेटर है टोटल 32 लेटर पानी मेलेगा हमारे पौद्दे को 1 घंटी में उसके बाद दोफ्तों आपने यह फोला एमेम की पौली ट्यूब को इसके फाद लेयाउट करना है पौद्दों के फाद इस फोला एमेम की पॉली टूप फे हम लोग जो हमने रिंग दिये हैं उसको connection देंगे इसको अच्छी तरह फे पहुंच देखे फाथ आप layout करें दोस्तों चैनलों को subscribe जुरूर कर दें और फाथ में जो bell icon उसको press जुरूर कर दीजिए तो दोस्तों जो हमने ये जीटियो निकाले थे pipes के उपर अब ये फोला एमेम की पॉली टूप को हमने इस जीटियो में fit करना है ऐसे अच्छी तरह फे इसको fit करें तो कि ये एक बार जमीन में underground हो जाएगा तो फिर दुवारा इसकी repair करने मुश्किल होगी इसको अच्छी तरह fit करें ये हमारी पॉली टूप अच्छी तरह फे दौफ तो fit हो गई है ये हमने पॉली टूप फिट कर लिए तो उसके बार ये pipe को हमने खाली में डाल देना है दौफ तो हमने वहीं पे point निकालने है यहाँ पे हमारे पॉद्दे आ रहे हैं बीच में हमने कोई point नहीं निकालना है क्योंकि हमें वहीं पे पाणी चाहिए जहां पे हमारा पॉद्दा है आप देख सकते हैं हमने दोनों तरफ connections निकालने हैं क्योंकि हमारे पॉद्दे दोनों तरफ है ती लगाने से पहले इस pipe को खीच लेना है ताँजो यह pipe बरबर हो जाए आप एक बात दियान दिजिए जो हमने पहला triple लगाया वो लगाया ती फे 5-6 जगह छोड़के ताँजो अगर कुछ सालों बाद अगर आपकी यह तूटती है तो अपने पाफ इतनी space होनी चाहिए कि नई टील लगा सके क्योंकि इतना हम लोग काटते रहेंगे और जो आखनी ट्रिपर दोस्तों लगाना है वो लगाना है आपने जहां पर अपना एंड कैप आ रहा है इसका फाइदा यह होगा कि हम लोग रिंग को पूरा फेला सकते हैं जैसे कि अभी मैं आपको यहां प लगाया था तो आप एक तरह से दिखेंगे हमारे चारो ड्रिपर चारो कॉनों पर आगे पौद्दे के अब दोस्तों जो पौद्दे की कनोपी होती है जितनी उसकी कनोपी है वहां तक उसको पानी की जरूरत होती है तो इस लिंग को लास्ट में ड्रिपर लगाने का दोस्तों यहां पर हमारे टी है तो वहां पर हमने यह पाइप को काट लेना है पाइप को 16 mm काटने के बाद एफे टी को आपने इसमें लगा देना है जब भी आप टी लगाएं तो यह पौद्दे फे थोड़ा दूर होना चाहिए जैसे कि अभी आप देख रहे हैं तो यह यह हमारे चारो ड्रिप पर आगे दोस्तों चारो कोनों के ऊपर अब हर एक प्लांट के पाफ है फे हमने इस 16 mm की पॉली ट्यूब को काट देना है और इसमें यह टीव लगा देना है इसमें यह लूप को फिट कर देना है तो दोस्तों यह हमारी मोटर मोटर के पास हम यहां पर एक टीव पॉइंट डालेंगे जैसे यह वाली सॉकट है यहां पर बेल्ट करवाएंगे इसको यह हम कनेक्शन देंगे ड्रिप के लिए और यह फ्लैंज आगे बेल्ट कर आएंगे इस फ्लैंज के आगे हम लोग गे यूनिट को फिट करेंगे यह आप देख रहे हैं अभी हम लोग एक निपल फिट करें इसमें उसके बाद यह हमारा फ्लैंज आ गया दोस्तों फ्लैंज लगाना इसलिए जुरूरी होता है था जो जब भी हमने मोटर कोल नहीं हो तो फिर्फ चार नट को खोले हमारा फिल्ट दोस्तों आपने इस फ्लैंज में इस हाइड्रोसाइकलोन फिल्टर को फिट कर लेना है दोस्तों आप वीडियो को लाइक जुरूर कर दीजे हम लोगों की बड़ी मेहनत आती है ऐसी इस तरह की एक वीडियो को तियार करने में यह हम लोग टैंपरेरी स्पोर्ट दे रहे ह इस फिल्टर को बाद में यहां पर पर की फांडेशन मनाई जाएगी अब यह अच्छी तरह इसके नट को टाइट कर देना है अब यह हाइड्रोसाइकलोन के फिल्टर के ओपर दोस्तों एक एल्बो आएगी यह एल्बो एच डिपी की होगी यह सदारन पीबीपी अलबो नहीं लगानी है अब यह हमने उपर एल्बो फिट कल लिया अब इसके बाद दोस्तों हमारी हीडर असेंबली आएगी यह दोस्तों हीडर सेंबली होती है जिए डिप इरिगेशन सिस्टम के लिए ही ओती है स्पैशली तो यह हीडर असेंबली की फिटिंग आप यहां पर करें हीडर सेंबली में वैंचरी के आउटलेट्स पहलने से बने होती है अब यह दूस्तों हमारा यह कंट्रोल वालब आ गया वैंचरी के लिए अब आप देख रहे हैं दूसरी तरफ हमने यह यूनियर फिट कर दी है अगर हमने वैंचरी को खोलना हो तो यह यूनियर से हम लोग खोल सकते हैं यह वैंचरी की कम्प्लीट फिटिंग है दोस्तों मैं उमीद करना हूँ कि आपको वीडियो बहुत फंद आ रही होगी और आपको अच्छी नॉलेज मिल रही होगी वीडियो से आपको वीडियो कैफी लगी यह दोस्तों वैंचरी हमारी फिट हो गई इसमें हम लोग दो इंची वैंचरी का यूज़ कर रहे हैं आपने के दोफ़तों हमसे संपर्क ही कर सकती है यह हमारी प्रेशर के जागी इसे हमें पता लगेगा सुफ्टम कितने प्रेशर पर चल रहा है यह दोस्तों श्लो मिटर हो गया सकते हैं यह ऐर भी ओगी दोस्तों एर लीजाब में में यह है वालुए hydroceclone filter की नीचे का camep हो गया है यह hydroceclone के नीचे दोस्तो flush valve लगेगा अब हमने फाफ करना है तो इस valve को हमने खूल लेना है इस फाफ हो जाएगा अब दोस्तो इसके आगे हम लोगने motor के आगे bypass valve लगाना है अगर हमने पानी लेना हूँ यहां से खुलना तो हम लोग इस control valve को खोल लेंगे हमें इस तरह पानी मिल जाएगा जब drip चलानी है तो drip का control valve खोल लेना है यह दोफ्तो बटरफ्लाइ वालब है और बहुत अच्छी quality का होता है अब दोफ्तो यहां पर हमारा screen filter आएगा तो इसकी नीचे हमने फीदी खुदाई करनी है खुदाई आप देड़ फिट गहरी करें काफी होती है अब यहां पर दोफ्तो हम लोग filtration unit को connection देंगे फीदा main line पे यह हमारा screen filter आगया इसमें हम लोग यह अपनी main line को connection दे देंगे यह हमारी 90 mm की main line है दोफ्तो और यह हमारा filtration के साथ इसका connection हो गया तो दोफ्तो हमारा पूरा filtration unit फिट हो चुका है तो अब हम इसके ओपर यह screen भी फिट कर देते है तो दोफ्तो यह हमारा screen filter भी फिट हो गया है यहां पे हमने दो फिट लगाए है एक हाईडो सैक्लोन एक screen filter यह screen filter का flush valve हो गया और यह दोफ्तो दूफ्तो दूफ्री pressure gauge होगी pressure gauge दो लगानी बड़ी जुरूरी है तो दोफ्तो हमारा पूरा फिट हो चुका है अभी हम लोग फिट को चालू करते हैं यह मैंने पहले drip का control valve खोल दिया और यह हमने वैंचरी का control valve खोल दिया अब मैं यह हमारा butterfly gate valve को बंद कर देता हूँ अब पानी drip में जाएगा फो दोफ्तो आप पूरा का पूरा जो पानी था वो drip system में चला गया इस फ्लश वाल फे अच्छी तरह पांच मिनट पानी को निकलने दे ता जो जितना भी खचरा होगा वो आफ निकल के साफ हो जाएगा यह हमारी फोला है मेंगी poly tube थी last में फे दोफ्तो इस में फे पानी निकलने और फिर इसाफ हो जाने के बार एंटिकैप लगा दे अब आप देख रहे हैं कि हमारे फारे ड्रिपर्फ चालू हो चुके हैं पौद्दे को पानी पौद्दे की जड़ों में फीदा मिल रहा है दोस्तो फो दोस्तो अभी हमने पूरे सिस्टम को चालू कर दिया है आप देख सकते हैं कि एक ऐफा सिस्टम हमने लगाया है कि पूरे के पूरे आठ हेकर में एट ए टाइम हर प्लांट के पास बराबर पानी जा रहा है और जब भी हमने इसको वर्टिकेशन को इखाद देनी होगी वो भी हर एक प्लांट को यहीं खड़े खड़े पूरी की पूरी खाद चली जाएगी अब आप फोच वक्ते हैं कि पानी की कितनी ज्यादा सेविंग हुई है कहां आठ हेकर को पानी देने में तीम चार दिन लग जाते थे अब दोस्तों फिरफ दो गंटे का काम है आठ हे प्लांट में ब्राबर पाणी लगना शुरू हो जाएगा कहीं भी कोई ऐसा प्लांट नहीं होगा जिसको ज्यादा पाणी मिलेगा और किसी को कम मिलेगा हार एक प्लांट को इक्वल पाणी मिलेगा एक दम ब्राबर इससे पूरे पूरे प्लांट की ग्रोथ एक ब्राबर होगी सबी प्लांट की जो क्वालिटी होगी फ्रूट की वह बहुत अच्छी होगी सबसे बड़ा दोस्तों फाइदा यह कि लेवर की इंवाल्मेंट पूरी खतम हो जाती है फिर बावने मोटराओं करनी है हारे के प्लांट को बापर मातरा में पाणी मिलना शुरू हो जाए